Welcome to Aajivika global skill. आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं microsoft word के अंतर्गत hyperlink का यूज़ करना। कैसे हम hyperlink का यूज़ कर microsoft word के अंतर्गत अपने वर्क को आसान बना सकते हैं। hyperlink का यूज असल में होता क्या है कि अगर यदि आपने कोई भी डाटा टाइप किया हुआ है एक्सेल के अंतर्गत या फिर वर्ड के अंतर्गत, और आप उस सेंटेंस में या फिर उस वर्ड में किसी भी डॉक्यूमेंट को, किसी भी फाइल को, किसी भी पिक्चर को लिंक करना चाहते हो तो उस जगह पे हम hyperlink का इस्तेमाल करते हैं। सबसे फर्स्ट हम यहाँ पे कुछ भी मैटर्स को टाइप कर लेते हैं और टाइप करने के बाद अब इसके अंतर्गत हमें किसी भी पिक्चर को या फिर इमेज को, पिक्चर को, फाइल को, फोल्डर को या फिर कोई भी वेबसाइट को भी आप अगर इसमें लिंक करना चाहो तो उस जगह पे आप hyperlink का इस्तेमाल कर सकते हो। जिस किसी भी डॉक्यूमेंट के अंतर्गत, जिस किसी भी वर्ड के अंतर्गत आप इसे लिंक करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद hyperlink के ऑप्शन को चूज करें। जैसे ही हम hyperlink के ऑप्शन को चूज करते हैं हमें यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के अंतर्गत इतना सारा ऑप्शंस मिलता है। जो भी फोल्डर को, जो भी फाइल को हम लिंक करना चाहते हैं उसे हम सेलेक्ट कर लिंक कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे पब्लिशर का समीक्षा नाम का फाइल है, इसे हम लिंक करना चाहते हैं तो उसे चूज कर ओके किए, वह डाटा हमारा लिंक हो गया। सेम उसी प्रकार से अगर हमें यहाँ कोई पिक्चर को लिंक करना है तो इसे सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद फिर से hyperlink में गए और hyperlink में जाने के बाद जिस किसी भी लोकेशन पे आपका पिक्चर है उसे आप ओपन कर लें। जैसे कि हमने लोकल डिस्क डी के अंतर्गत इमेज नाम के फोल्डर में काफ़ी सारे पिक्चर्स को रखा हुआ है। आप इसमें से जिस किसी भी पिक्चर को आप लिंक करना चाहते हो उसे सेलेक्ट करके ओके करेंगे, वह पिक्चर हमारा लिंक हो जाएगा। इसी तरह अगर आप कोई फोल्डर को लिंक करना चाहो तो सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद hyperlink के ऑप्शन में जाकर और जिस किसी भी फोल्डर को लिंक करना चाहो उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास यूजर्स नाम का फोल्डर है जिसे हम लिंक कर रहे हैं और चूज करके ओके कर दिए। अगर आप फेसबुक, गूगल इस प्रकार से कोई वेबसाइट को भी लिंक करना चाहो तो उसके लिए भी आप hyperlink का इस्तेमाल कर सकते हो। जहाँ कहीं भी आपको लिंक करना हो उसे आप सेलेक्ट कर hyperlink में जाकर और डायरेक्ट आप एड्रेस के अंतर्गत उस लिंक को टाइप कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पे टाइप किया facebook.com को और ओके करेंगे, वह डॉक्यूमेंट, वह डाटा हमारा इसमें लिंक हो गया। अब जैसे कि हमने यहाँ पे इसके अंतर्गत लिंक किया डाटा को, तो डाटा को लिंक करने के बाद उसे ओपन भी करना है। तो ओपन करने के लिए हमें यहाँ पे डायरेक्टली इंडिकेशन मिलेगा कि इसे ओपन करने के लिए आपको कंट्रोल के साथ क्लिक करना होगा। जैसे ही हम कंट्रोल के साथ क्लिक करेंगे वह डॉक्यूमेंट हमारा ओपन हो जाएगा।
करते हैं क्लिक, कंट्रोल और कंट्रोल के साथ इस डाटा पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक किए और हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट का एक नोटिफिकेशन आएगा, इसमें एस करना है। जो डाटा हमने लिंक किया है वह डाटा हमारा यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जो समीक्षा नाम का फाइल के अंतर्गत था। अगर इसी तरह जो डा-, दूसरे डाटा को लिंक किया है उसे भी ओपन करना है तो कंट्रोल के साथ क्लिक किए, एस किए, फिर वह डाटा भी हमारा यहाँ पर ओपन हो जाएगा जो पिक्चर हमने लिंक किया था। यहाँ फेसबुक डॉट कॉम को लिंक किए हुए हैं, इसे भी ओपन करना हो तो कंट्रोल के साथ क्लिक किए। अगर आपके कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्शन रहेगा तभी आपका कोई वेबसाइट ओपन होगा, अगर यदि नहीं रहता है तो वह वेबसाइट आपका ओपन नहीं होगा। जैसे देखिए आपका यहाँ पे फेसबुक ओपन हो चुका है। सेम उसी प्रकार नीचे में भी ये जो डाटा लिंक किए हैं उसे भी ओपन करने के लिए कंट्रोल के साथ क्लिक करेंगे और एस करेंगे तो वह डाटा भी हमारा ओपन हो जाएगा। Thanks for watching.